नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था विकास जी का। सबसे पहले मैं उन्हें thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि कोई Fixed Assets अगर उधार में, credit में अगर Purchase किया जाता है तो उसकी एंट्री कैसे करनी है, ये उनकी क्वेरी थी। तो आज का जो वीडियो है एंड आज का जो डिस्कशन है इसी टॉपिक पे होने वाला है। अगर आप कोई भी Fixed Assets उधार में Purchase करते हैं, credit पे Purchase करते हैं किसी पार्टी से, तो उसकी आपको एंट्री कैसे करनी है, चलिए वो प्रैक्टिकली मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं, अगर आप कोई Fixed Assets किसी व्यक्ति से या फिर किसी पार्टी से उधार में Purchase करते हैं तो कैसे आपको उसकी एंट्री करनी है Tally Prime में।
Tally Prime को ओपन कर लेते हैं एंड सबसे पहले हमें बेसिक्स लेजर को क्रिएट करना है। तो चलिए बेसिक्स लेजर को क्रिएट कर लेते हैं। गेटवे ऑफ Tally से हम क्रिएट पे जाएंगे एंड उसके बाद हमें लेजर पे जाना है। एंड यहाँ सबसे पहला जो लेजर मैं क्रिएट करूँगी, जिस पार्टी से हमें Purchase करना है उस पार्टी का हम यहाँ पे लेजर क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ Suman इलेक्ट्रॉनिक कंपनी। इस कंपनी से हम Purchase करेंगे। तो यहाँ पे अंडर हम क्रिएट करेंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स, क्योंकि जिनसे हम Purchase करते हैं उनका लेजर हम सन्ड्री क्रेडिटर्स के अंडर में क्रिएट करते हैं। Maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। पार्टी का एड्रेस, स्टेट, जीएसटी नंबर, सारे इंफॉर्मेशन फिल करके इस लेजर को सेव कर लीजिए। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट लेजर है वो हम क्रिएट करेंगे, मैं आपको शो करती हूँ। तो मैंने कुछ लेजर ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है, तो वो मैं आपको शो करती हूँ। गेटवे ऑफ Tally से हम अल्टर पे जाएंगे, देन लेजर पे, एंड उसके बाद जो नेक्स्ट लेजर हम क्रिएट करेंगे टैक्सेशन वाला सी जी एस टी का, अंडर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जीएसटी एंड उसके बाद देखिए सेंट्रल टैक्स, ये आप लेजर सेव कर लीजिए। उसके बाद एस जी एस टी का आपको लेजर क्रिएट करना है अंडर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में, then GST and state tax select करके इस लेजर को सेव कर लीजिए। इसी टाइप से हम जो नेक्स्ट लेजर क्रिएट करेंगे वो मैं आपको शो करती हूँ। जो हम एसी Purchase करने वाले हैं तो उसके लिए हम Fixed Assets का लेजर क्रिएट करेंगे एसी। तो जो आप लेजर का नेम देंगे वो आप एसी कर लीजिए और कितने टन का एसी है वो आप मेंशन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ एसी 1.5 टन का। अंडर आपको रखना है Fixed Assets, क्योंकि जो एसी है वो आपकी कंपनी के लिए Fixed Assets होगा, जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। एंड सेट अल्टर जीएसटी में यस प्रेस करना है आपको। और जो एसी का HSN code होता है वो HSN code फिल कर लीजिए। एंड उसके बाद देखिए नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, अगर आप लोकल पार्टी से Purchase कर रहे हैं तो Purchase टैक्सेबल, इंटर स्टेट से Purchase कर रहे हैं तो नॉट एप्लीकेबल कर लीजिए। नेचर ऑफ गुड्स में आपको कैपिटल गुड्स करना है, टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड इसके ऊपर 28% टैक्स अप्लाई होता है। तो 28% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रख लीजिए एंड इस लेजर को सेव कर लीजिए। तो इस टाइप से जो बेसिक्स लेजर होते हैं वो हमने क्रिएट कर लिया है।
अब हम यहाँ पे करेंगे Purchase की एंट्री। तो Purchase की एंट्री करने के लिए गेटवे ऑफ टैली पे चलते हैं, यहीं से भी प्रेस करेंगे। राइट हैंड साइड से आपको Purchase वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। एंड जो हम Fixed Assets की एंट्री करते हैं उसके लिए हमें चेंज मोड पे क्लिक करना है एंड अकाउंटिंग वाउचर ये ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लीजिए। इस मोड में हम अपने Fixed Assets के Purchase की एंट्री करेंगे। एफ टू प्रेस करके आपको डेट को चेंज कर लेना है। सप्लायर्स का इनवॉइस नंबर जो है वो फिल कर लीजिए। किस पार्टी से आप Purchase कर रहे हैं उस पार्टी का लेजर आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड then आपको यहाँ पे पर्टिकुलर में सेलेक्ट करना है जो हमने एसी का Fixed Assets का जो लेजर क्रिएट किया था वो सेलेक्ट कर लीजिए। सपोज कीजिए आप एक एसी Purchase कर रहे हैं जिसका प्राइस थर्टी थाउजेंड प्लस जीएसटी है, तो आपको यहाँ पे जो Fixed Assets है वो सेलेक्ट कर लेना है। एंड डायरेक्टली यहाँ पे अमाउंट में असेसेबल वैल्यू फिल कर लीजिए थर्टी थाउजेंड। एंड मैं यहाँ पे लोकल पार्टी से Purchase करती हूँ, इसलिए इस पर C G S T and S G S T हम अप्लाई करेंगे। तो इस टाइप से आप जो एसी Purchase करते हैं अपने बिजनेस में यूज़ करने के लिए उसकी एंट्री करनी है। तो ये एंट्री हमारी हो चुकी है कंप्लीट, इसको हम सेव कर लेंगे। अब जो हमने एंट्री पास की है, चलिए गो टू में चलते हैं एंड बैलेंस शीट में देख लेते हैं वो एंट्री आपको कहाँ पे शो होगी। बैलेंस शीट में असेट साइड में Fixed Assets पे जब आप एंटर प्रेस करेंगे, एसी 1.5 टन 30,000, यहाँ पे आपको असेसेबल वैल्यू शो होती है, विथ टैक्स आपको शो नहीं होता है। तो इस टाइप से आप देख सकते हैं बैलेंस शीट में जो आपने एंट्री पास की थी। अब चलिए अब हम देख लेते हैं पार्टी का लेजर ओपन करके। तो लेजर वाउचर then voucher में जाएंगे आप एंड यहाँ से जो पार्टी का लेजर है वो ओपन कर लेते हैं, Suman इलेक्ट्रॉनिक कंपनी। यहाँ पे जब आप लेजर देखेंगे एफ टू प्रेस करके आप डेट चेंज करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको शो होगा हमने यहाँ पे जो Purchase किया है वो देखिए टोटल अमाउंट आपको शो हो रही है thirty eight thousand four hundred. तो ये हमने पार्टी से credit यानी कि उधार में Purchase किया है और जब हम इसकी पेमेंट की एंट्री करेंगे तो इसका अकाउंट नील हो जाएगा। अब यहाँ पे जो हमने Fixed Assets Purchase किया है, उधार में Purchase किया है, यहाँ पे सपोज कीजिए हम नेक्स्ट मंथ में अगर पेमेंट करेंगे तो पेमेंट की एंट्री जब आप पास करेंगे तब इसका अकाउंट जो है वो नील हो जाएगा। तो पेमेंट की एंट्री पास करने के लिए आप यहीं से एल्ट ए प्रेस करके वाउचर क्रिएट कर सकते हैं एंड इसके बाद आप पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए राइट हैंड साइड से एफ टू प्रेस करके आप डेट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, जो पार्टी है उसका लेजर सेलेक्ट कर लेना है, Suman इलेक्ट्रॉनिक कंपनी। आप यहाँ पे देखेंगे करेंट बैलेंस आपको शो हो रहा है थर्टी एट थाउजेंड फोर हंड्रेड। उसके बाद देखिए अगेंस्ट रेफरेंस में जिस इनवॉइस के अगेंस्ट आप पेमेंट कर रहे हैं वो इनवॉइस सेलेक्ट कर लीजिए।
बैंक के थ्रू कर रहे हैं, कैश के थ्रू कर रहे हैं, वो लेजर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। ये हम पार्टी को पेमेंट कर रहे हैं, पेमेंट की एंट्री पास कर रहे हैं, सेव कर लेते हैं। और ये पेमेंट की एंट्री सेव करने के बाद अब यहाँ पे मैं आपको शो करती हूँ अगेन, यहाँ पे रिफ्रेश हम करेंगे, अगेन हम पार्टी का लेजर ओपन करेंगे। अब अब आप यहाँ पे देखेंगे दो एंट्री हमें शो हो रही हैं। सबसे पहले हमने Purchase किया है यहाँ पे और उसके बाद आफ्टर वन मंथ हमने पेमेंट कर दिया है, तो पार्टी का जो अकाउंट है वो नील हो चुका है, डेबिट क्रेडिट इक्वल हो चुका है, यानी कि ये अकाउंट नील हो चुका है। तो इस टाइप से अगर आप उधार में Fixed Assets Purchase करते हैं तो इसकी अकाउंटिंग आपको इस टाइप से मेंटेन करनी है। जाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank.